Hello student, इस वीडियो में हम लोग exercise 14.1 factorisation चैप्टर के क्वेश्चन फर्स्ट को सोल्व करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट में आपको कॉमन फैक्टर निकालने के लिए कह रहा है, कैसे कॉमन फैक्टर निकालते हैं। तो जितने भी गिवन टर्म है उसमें कॉमन फैक्टर कैसे निकलेगा, तो आइए हम लोग क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। फर्स्ट नंबर को दिया हुआ है ट्वेल्व एक्स और थर्टी सिक्स। तो देखिए, जब भी कॉमन फैक्टर आपको निकालना हो तो सबसे पहले इसको फैक्टर के रूप में लिख दीजिए। क्या करेंगे, फैक्टर के रूप में लिख देंगे। तो देखिए ट्वेल्व एक्स को कैसे लिखेंगे, ट्वेल्व एक्स को आप लिखेंगे two into two into three into x. देखिए प्रोडक्ट के रूप में लिख दिया। चलिए थर्टी सिक्स को भी उसी तरह लिख लीजिए। कैसे करेंगे, यहाँ थर्टी सिक्स का ऐसे एलसीएम में टू ले लेंगे, एटीन हो गया, टू ले लेंगे, नाइन थ्री थ्री, ठीक है। तो इस तरह के हम लिख लेंगे two into two into three into three. अब कॉमन फैक्टर कह रहा है तो यहाँ दोनों टर्म में से देख सकते हैं कि दोनों में से कौन सा कॉमन है। तो देखिए एक दो कॉमन हो गया और एक और दो कॉमन हो रहा है और एक तीन कॉमन हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे two two three common factor है, ठीक है। तो यहाँ से लिख सकते हैं common factor is equal to two into two into three, या जो कॉमन होगा इसको हम प्रोडक्ट के रूप में लिखेंगे तो कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व, ठीक है। तो ये दोनों जो गिवन टर्म है ट्वेल्व एक्स और थर्टी सिक्स में कॉमन टर्म क्या हुआ ट्वेल्व, समझ गए। आइए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्या दिया हुआ है, टू वाई और ट्वेंटी टू एक्स वाई, ठीक है। चलो इसको भी हम फैक्टर के रूप में लिख देते हैं। टू वाई को लिखोगे टू इंटू वाई, ठीक है, और ट्वेंटी टू एक्स वाई को लिखोगे two into eleven into x into y, समझ रहे हैं, ठीक। अब दोनों में क्या कॉमन देख रहे हैं, एक दो कॉमन हो रहा है और एक आपका क्या हो रहा है वाई कॉमन हो रहा है। तो इसमें आपका कॉमन फैक्टर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉमन फैक्टर हो गया टू वाई, क्या हो गया टू वाई, ये आपका आंसर हो गया। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, fourteen P Q, fourteen P Q और twenty eight P square Q square, ठीक है। तो यहाँ फोर्टीन पी क्यू को आप फैक्टर कर लो तो लिखोगे टू इंटू सेवन इंटू, यहाँ प्राइम नंबर में फैक्टर करना पी इंटू क्यू, और twenty eight P square Q square को क्या लिखोगे, तो ट्वेंटी एट को two into two into seven लिखना into P square, P square में दो बार पी लिखना और क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर में दो बार क्यू करना, ठीक है। चलो अब दोनों में कॉमन कर लो, तो यहाँ से आपका कॉमन फैक्टर निकल जाएगा। तो C F common factor equal to कितना आ जाएगा बताइए। देखिए एक टू कॉमन हो रहा है, एक टू लिख दिया, ठीक है, एक सेवन कॉमन हो रहा है, एक सेवन लिख दिया, एक पी कॉमन हो रहा है, एक पी लिख दिया, और एक क्यू कॉमन हो रहा है, ठीक है, एक क्यू तो एक क्यू हो गया। तो इस तरह के आप देख रहे हैं कॉमन फैक्टर क्या हो गया, फोर्टीन पी क्यू, क्या हो गया, फोर्टीन पी क्यू, ये आंसर हो गया। समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर समझते हैं। दिया हुआ है two x three x square और फोर, ये थ्री टर्म दिया हुआ, थ्री टर्म में कॉमन फैक्टर निकालना है। तो आप टू एक्स को कैसे लिख, टू इंटू एक्स लिख देना, थ्री एक्स स्क्वायर को कैसे लिखोगे, three into x into x लिख देना, और फोर का लिखोगे टू इंटू टू। देखिए इसमें नंबर कोई भी, इसमें टू है, इसमें टू नहीं है, इसमें टू है, तो ये तीनों में होना चाहिए तब कॉमन होगा, ठीक है। तो और क्या देख रहे हैं, एक्स, एक्स इसमें है नहीं, इसमें है नहीं, तो इसमें दोनों देखिए तीनों टर्म में कुछ भी कॉमन नहीं हो रहा है, तो यहाँ कॉमन फैक्टर कुछ भी कॉमन नहीं होगा, तो क्या लिखना, वन लिखना। समझ गए। चलो आ जाओ question number fifth. Fifth number question क्या है, six A B C twenty four A B square और ट्वेल्व ए स्क्वायर बी। चलो इसको लिखो, सिक्स ए बी सी को कैसे लिखोगे, two into three A into B into C, ठीक है। Twenty four, twenty four A B square को कैसे लिखोगे, two into two into two into three ऐसे लिख लेना, into A into B into B, दो बार बी लिख लेना, ठीक है। उसके बाद ट्वेल्व ए स्क्वायर बी है तो two into two into three लिखो, into A into A into B, ठीक है। तो यहाँ सब में तीनों टर्म में देख रहे हैं तो क्या कॉमन हो रहा है बच्चों, कॉमन हो रहा है क्या तीनों में? देखिए एक टू कॉमन हो रहा है तो एक टू लिख दिया, इसमें और टू कॉमन नहीं हो रहा है। थ्री देखिए थ्री तीनों में एक एक कॉमन हो रहा है, ठीक है, ये थ्री कॉमन हो रहा है तो एक थ्री लिख दिया, ओके। चलिए और क्या कॉमन हो रहा है, देखिए ए, ए कॉमन हो रहा है, ए, ए इसमें है तो ए कॉमन भी हो रहा है, ठीक है। और क्या कॉमन हो रहा है, बी, बी भी कॉमन हो रहा है, ठीक है, बी कॉमन हो रहा है, लेकिन इसमें सी कॉमन नहीं हो रहा है। तो कितना हो गया, टू थ्री जा सिक्स, तो कितना हो गया common factor six A B. समझ गए, ये आपका आंसर हो गया। चलिए सिक्स नंबर क्या है, सिक्स नंबर में दिया हुआ है एक सिक्सटीन एक्स क्यू, ठीक है। तो सिक्सटीन एक्स क्यू कैसे लिखोगे, two into two into टू इंटू दो चार तो आठ दूनी सोलह ऐसे लिखना, और एक्स क्यू मतलब x into x into x, ठीक है बच्चों। चलो माइनस फोर एक्स स्क्वायर है तो लिखोगे minus two into two into x into x, ठीक है। और थर्टी टू एक्स है तो two into two into two into कितना हो गया, two into two one two three चार, चार दूनी आठ, आठ सोलह बत्तीस हो गया, इंटू एक्स लिख लेना। तो तीनों में क्या कॉमन देख रहे हो, तो तीनों में जो कॉमन फैक्टर हो गया वो कितना हो गया बच्चों, एक दो कॉमन हो रहा है तो एक दो लिख लेना, ठीक है, एक और दो कॉमन लेना, ठीक है, दो को कॉमन हो गया दो, और क्या कॉमन हो रहा है एक्स में देख सकते हैं, इसमें एक्स एक्स है, एक्स इसमें से एक्स इसमें से, तीनों में से एक्स एक्स एक बार कॉमन हो गया तो एक्स कॉमन हो गया, और कोई कॉमन होगा नहीं, और कोई कॉमन नहीं होगा, तो कितना हो गया फोर एक्स, कितना हो गया फोर एक्स कॉमन फैक्टर हो गया, समझ रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में देखिए क्या है, सेवेंथ में दिया हुआ है आपका ten P Q, ten P Q क्या है, टेन पी क्यू, तो टेन पी क्यू कैसे लिख सकते हैं, two into five into P into Q लिख सकते हैं, टेन पी क्यू हो गया। और एक दिया है ट्वेंटी क्यू आर, तो ट्वेंटी क्यू आर कैसे लिखेंगे, two into two into five into Q into R, समझ रहे हैं। और थर्टी आर पी को कैसे लिखेंगे, two into three into five into R into P, ठीक है। तो यहाँ कॉमन फैक्टर देख रहे हैं तीनों में क्या कॉमन फैक्टर हो रहा है, तो एक टू कॉमन हो रहा है, देखिए सभी में टू कॉमन हो रहा है, और साथ में फाइव भी कॉमन हो रहा है, फाइव भी कॉमन कर लिया, और साथ में यहाँ पे देखिए कोई कॉमन हो रहा है, पी इसमें है, पी इसमें नहीं है, पी इसमें है, तो पी कॉमन नहीं होगा, क्यू इसमें है, क्यू इसमें, क्यू इसमें भी नहीं है, और आर इसमें में, तीनों में आर नहीं है, तीनों में क्यू नहीं है, तो इस तरह ओनली खाली क्या कॉमन होगा, two into five that is ten number common होगा। तो ये कॉमन फैक्टर कितना हो गया, टेन हो गया बच्चों। और last number question eight number क्या है, एट नंबर में दे रहा है three x square y cube, तो इसको कैसे लिखेंगे, three into x into x into y into y into y लिख लिया। चलो उसके बाद दिया हुआ है ten x cube y square, तो कैसे लिखेंगे बच्चों, two into five into x into x into x into y into y, समझ रहे हैं।
और एक और दिया हुआ है six x square y square z, तो two into three into x into x into y into y into z, सब लिख दिया हम प्रोडक्ट के रूप में। चलो अब आसानी से यहाँ से कॉमन फैक्टर पता कर लेते हैं। देखिए इसमें थ्री है, इसमें टू है, इसमें टू है, इसमें थ्री है, इसमें थ्री है, इसमें थ्री नहीं है तो थ्री कॉमन नहीं होगा, और फाइव इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं भी नहीं है तो नहीं होगा, और टू है इसलिए नंबर कोई भी कॉमन नहीं होगा। ठीक है, नंबर कोई भी कॉमन हो गया। अब चलते हैं एक्स में, यहाँ दो गो एक्स है और इसमें भी दो गो एक्स कॉमन हो गया और इसमें भी दो गो एक्स है तो दो एक्स कॉमन कर लिया। ठीक है, और कोई कॉमन होगा इंटू, देखिए वाई, इसमें वाई तीन गो है, इसमें वाई दो गो है और इसमें भी वाई दो गो है तो दो गो वाई भी कॉमन हो गया। बाकी जेड इसमें है, इस समय जेड नहीं है तो नहीं होगा। तो फाइनली इसका कॉमन फैक्टर कितना हो गया बच्चों, इसका हो गया एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। तो इस तरह हम लोग कितने भी टर्म दिया हो उसका हम लोग कॉमन फैक्टर आसानी से निकाल लेंगे। और ये कॉमन फैक्टर जब आप निकालने के लिए सीख जाएंगे तो आपको Factorisation समझ में आ जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल हुआ होगा। और हमारे चैनल पे इसी तरह class 8 का कोर्स कराया जाता है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। Thank you.